Hello friends, welcome to सरकारी रिजल्ट एड़ा दोस्तों आज हम फिल लेकर आए हैं नई जॉब की जानकारी लेकिन इससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को हिट कर दें जिससे आपको सभी लेटेस जॉब का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें तो चलिए बात करते हैं जॉब के बारे में जो यूपी ट्रिपल एससी की है अगर पोस्ट नेम की बात करें तो इसमें जूनियर इंजिनियर की पोस्ट है तोटल नंबर आफ वैकेंसी की बात करें तो 1477 वैकेंसी है और इसका p.scale की बात करें तो 9000 से 34000 के बीच में है और इसका grade पे 4200 रुप्या है अब बात करते हैं category wise वैकेंसी की तो unreserved candidate के लिए 871 वैकेंसी है OBC candidate के लिए 357 वैकेंसी है ST के लिए 12 vacancy है, total 1477 vacancy है अब बात करते हैं education qualification की अब बात करते हैं education qualification की तो candidate के पास 3 साल का engineering का डिपलोमा होना चाहिए relevant trade में अगर age limit की बात करें तो minimum 18 साल से 40 साल के बीच में होनी चाहिए अब बात करते हैं application fees की तो journal और OBC candidate के लिए 225 रुपे fees है SC ST candidate के लिए 105 रुपे fees है और physical handicapped के लिए 25 रुपे fees है अगर payment board की बात करें तो debit card, credit card, net banking और चाहलान के थोरो आप payment कर सकते हैं अब बात करते है important date की तो form बनने की जो date है 30 October 2018 है registration का जो last date है 30 November 2018 है और application submission का जो last date है वो भी 30 November 2018 है application correction की जो last date है 7 December 2018 है आप इससे पहले form को जरूर fill up कर दें मैंने link description में दे दिया आप वहाँ पर detail में चेक कर सकते हैं अब बात करते हैं job location की तो job location उत्तरप्रदेश है अगर selection process की बात करें तो return exam based है दोस्तों वीडियो देखने के लिए हुमारा साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद